नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel SANODIYA 91 पर। मैं हूं आपका दोस्त वनरक्षक राजेंद्र सनोडिया। सबसे पहले दोस्तों उन सभी स्टूडेंटों को बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं जिनका रिटन एग्जाम क्लियर हो चुका है। याद रखना दोस्तों, अभी आपका MP forestguard का सिर्फ क्या हुआ है, रिटर्न निकला है, ठीक है। अभी आपका फाइनल सिलेक्शन नहीं हुआ है। फाइनल सिलेक्शन कब होगा? फाइनल सिलेक्शन दोस्तों आपका फिजिकल के बाद होगा, क्योंकि अभी जो है जितनी पोस्ट है उसके तीन गुना स्टूडेंटों को क्या है फिजिकल के लिए बुलाया गया है, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे फिजिकल कैसे होता है। फिजिकल फिजिकल में स्पेशली हम बात करेंगे पैदल चाल की, कि पैदल चाल करते समय किन छोटी छोटी बातों का ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अलावा हाइट सीना की बात कर लेंगे, ठीक है। और हम बात करेंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, मेडिकल और ज्वाइनिंग, ठीक। तो सबसे पहले बात करते हैं हम, देखो बहुत सारे स्टूडेंटों के मेरे पास मैसेज आए व्हाट्सएप में कि सर अपना नंबर दे दीजिए हमें। किसी ने कहा कि सर आपका कॉन्टैक्ट नंबर दीजिए, तो ऐसे किसी ने कहा व्हाट्सएप नंबर दीजिए। तो देखिए दोस्तों, मेरा मोबाइल नंबर पब्लिक करने से फिर क्या होगा कि बहुत सारे लोगों को पता चल जाएगा, तो फिर मुझे समस्या होंगी, बहुत सारे फ़ोन आएंगे, ठीक है। वैसे ही तो मेरे पास समय बहुत कम रहता है, तो फिर बहुत सारे कॉल्स आने लगेंगे, ठीक है। तो मैं समझता हूँ स्टूडेंटों की जो भावनाएँ हैं, सवालों को, कि इतने दिनों से फॉरेस्ट गार्ड की रिलेटेड जानकारी मैं आपको देता हूँ, तो मुझे पता है कि स्टूडेंट किस प्रकार के सवाल उनके माइंड में आएंगे अब, ठीक। तो सबसे पहला सवाल ये है कि देखिए उसमें जो रिजल्ट आया है उसमें अभी आपके नंबर शो नहीं हुए हैं, ठीक है। तो नंबर शो होंगे कब? नंबर शो होंगे आपके जब फिजिकल के बाद, जब आपका फाइनल सिलेक्शन होगा तब होंगे नंबर शो, है ना। तो सबसे पहली बात तो यह है कि अब फिजिकल के लिए बुलावा कहाँ से आएगा? तो फिजिकल के लिए बुलावा आएगा वन विभाग की तरफ से। आपका सिलेक्शन जिस डिस्ट्रिक्ट से हुआ होगा, ठीक है। देखिए पहले क्या होता था, एक डिस्ट्रिक्ट से सिलेक्शन, एक डिस्ट्रिक्ट के लिए आप अप्लाई करते थे और उसी डिस्ट्रिक्ट से आपका उसी डिस्ट्रिक्ट में जाके फिजिकल होता था। अब आपके सामने समस्या ये है कि अभी आपको ये पता नहीं है कि आपका सिलेक्शन किस डिस्ट्रिक्ट से हुआ है, क्योंकि इस बार उसने प्रेफरेंस मांगा था, ठीक है। तो समस्या यहाँ बन रही है कि आपका सिलेक्शन किस डिस्ट्रिक्ट से हुआ है। तो जिस डिस्ट्रिक्ट से आपका सिलेक्शन हुआ होगा उसी डिस्ट्रिक्ट से दोस्तों आपके लिए, आपके पास वन विभाग की तरफ से फिजिकल के लिए क्या आएगा, लेटर आएगा, ठीक है। और ये सारी जानकारियाँ आपको पता चल जाएंगी, ठीक है। ई एस बी में भी इसका अपडेट आ सकता है, ठीक है, नहीं तो लेटर तो आते ही हैं, ठीक है। मैं पिछली जो भर्ती है उसके आधार पर बता रहा हूँ, है ना। फिर इसके बाद आप फिजिकल देने जाओगे, फिजिकल में सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ है आपकी पैदल चाल, ठीक है। 25 किलोमीटर पैदल चाल चलना है, ठीक है। तो चार घंटे रहते हैं पुरुष के लिए, और जो महिला रहती है उनके लिए रहते हैं चौदह किलोमीटर, चार चौदह किलोमीटर रहता है और समय थोड़ा कम रहता है, ठीक है। तो देखिए पैदल चाल चलना कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। पैदल चाल चलना कोई बड़ी बात नहीं है। चार घंटे में आराम से 25 किलोमीटर चल सकते हैं आप आराम से, मतलब एक सिंपल जो एक आम इंसान की चाल होती है उसके अनुसार चलोगे तो चार घंटे में पच्चीस किलोमीटर बड़े आराम से पैदल चाल निकल जाती है। लेकिन कभी कभी क्या होता है, एक्स्ट्रा एक्साइटमेंट, ठीक है, कभी कभी ज़्यादा उत्तेजना जो होती है कभी कभी ख़तरनाक हो जाती है, ठीक है। तो अपने अनुभव के आधार पर बता रहा हूँ मैं, ठीक है। हुआ क्या था कि जब मेरी पैदल चाल हो रही थी तो वहाँ जब रहता है नया नया एक्साइटमेंट रहता है तो पैदल चाल चलते हैं तो उसमें क्या रहता है, पच्चीस किलोमीटर चलना है। वहाँ याद रखना ऐसा कुछ नहीं रहता कि आपको गोल ग्राउंड में घुमाया जाएगा, ठीक है, या सीधा पच्चीस चलना नहीं, साढ़े बारह जाना है, साढ़े बारह आना है, जहाँ से स्टार्ट किए हो वहीं पर आके एंड करते हैं, ठीक है। तो क्या होता है, एक्साइटमेंट बहुत रहता है, ठीक है। जब शुरू शुरू में हम किसी गवर्नमेंट जॉब की इस प्रकार के प्रोसेस से गुजरते हैं तो एक्साइटमेंट बहुत ज़्यादा रहता है। तो क्या रहता है, कुछ स्टूडेंटों के पास इतना ज़्यादा एक्साइटमेंट रहता है कि वो दौड़ते हैं बहुत तेज़, ठीक है। दौड़ सकते हो तो अच्छी बात है, लेकिन ऐसा नहीं है कि आपके पता चले कि आप फिजिकल रूप से उतने स्ट्रांग नहीं हैं, ठीक है, और आप पता चला कि वहाँ दौड़ रहे हैं। ऐसा होता है वहाँ कुछ लोग स्टूडेंटों के अंदर क्या होती है, एक प्रकार का कॉम्पिटिशन रहता है कि हमें जल्दी आना, फर्स्ट आना है पैदल चाल में, ठीक है। जबकि से सच्चाई वाली बात यह है, सच्चाई वाली बात यह है भाई साहब कि वहाँ अगर आप चार घंटे से पहले दो घंटे में भी या एक घंटे में भी पैदल चाल चल लोगे तो वहाँ कोई नंबर नहीं मिलेंगे और उससे आपका सिलेक्शन में कोई आपकी मेरिट में उससे फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। वो सिर्फ एक क्वालिफिकेशन है, ठीक है। आपको पैदल चाल चलना है, चार घंटे के अंदर क्लियर करना है, चाहे आप तीन घंटा उनसठ मिनट में क्लियर करो, लेकिन आपका क्वालिफिकेशन होना चाहिए, ठीक है। बस वहाँ ऐसा कुछ नहीं है कि आप दो घंटे या एक घंटे में पैदल चाल चल लोगे पच्चीस किलोमीटर तो आपको कोई बहुत बड़ा वहाँ पर फ़ायदा होने वाला है, ऐसा कुछ नहीं होने वाला है, ठीक है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, छोटी सी छोटी गलतियों में नुकसान हो जाता है। नुकसान कैसे होता है कि देखो, सभी के साथ ऐसा नहीं होता, कुछ लोग ऐसे रहते हैं जो कभी फिजिकल ज़्यादा फिजिकली मेहनत नहीं करते हैं, ठीक है। तो क्या करते हैं, वो भी दूसरों को देख के दौड़ने लगते हैं और दौड़ने के चक्कर में क्या होता है, जो पैर रहते हैं ना, पैर में जो अपना थाई वगैरह रहता है वहाँ पर वो भर जाती हैं, जिसको अपन आम बोलचाल की भाषा में बोलते हैं ना, ठीक है, ऐठन टाइप होने लगती है। तो मेरे साथ जब हमारी मेरी पैदल चाल हुई थी तो मेरे साथ एक स्टूडेंट था, मतलब स्टूडेंट मेरा भाई टाइप था, तो वो जब पैदल चल रहा था तो हुआ ये कि वहाँ पर जब दौड़ रहे थे तो वहाँ ये हुआ कि लगभग लगभग पच्चीस किलोमीटर में से चार या तीन एक किलोमीटर बचे थे, तो वो तीन किलोमीटर के किनारे समय बहुत था, ठीक है, तो समय बहुत था तो वो बैठ गया थोड़ा, मात्र पाँच मिनट के लिए बैठना करके। तो उखरू जो बैठते हैं ना, उखरू बैठ गया। उखरू बैठने से पता नहीं क्या हुआ, उसके पैर में ऐठन आई या क्या आई, तो वहाँ पर उसके जैसे खड़े होता था तो वो खड़ा नहीं हो पा रहा था, उसके पैर पे कंपन होने लगा, ठीक। बहुत कोशिश करें लेकिन उसने बहुत कोशिश किया, ठीक है, बहुत सारे लोगों ने बोला कि तीन चार किलोमीटर बचे हैं हो जाएगा, लेकिन नहीं हो पाया, ठीक है। और मैंने बताया ना कि अगर आप उसको पैदल चाल को सेफ को क्वालिफिकेशन है, आपको चार घंटे में उसको क्लियर करना है, वहाँ कोई इससे फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर आप क्वालिफाई नहीं कर पाए तो फिर आपका आप सिलेक्शन से बाहर हो जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा वहाँ पर आपको गर्मी के मौसम में पैदल चाल होने की संभावना है, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। वहाँ पानी मिलता है बीच में, चार चार पाँच पाँच किलोमीटर के बीच में जो वन विभाग का स्टाफ रहता है, सभी वरिष्ठ अधिकारी रहते हैं वहाँ पर, तो वहाँ पानी रहता है, ठीक है। चॉकलेट वॉकलेट भी रहती हैं कुछ, है ना। और चार चार पाँच पाँच किलोमीटर पर टोकन मिलते रहते हैं कि आपने चार किलोमीटर चल ली है, आपने आठ किलोमीटर चल ली है, इस प्रकार से टोकन मिलते रहते हैं वहाँ पर। ऐसा नहीं है कि आप शुरू कर दिए और लास्ट में आके बोलो कि हमने दौड़ कर ली, नहीं, वहाँ बीच बीच में टोकन मिलते हैं आपको, चार का मिलेगा, फिर आठ का, छः का, ऐसा ऐसा आगे आगे मिलता जाता है और आखिरी में पच्चीस तक आपको पहुँचना है, ठीक है। तो इसके बाद बात करते हैं हाइट की। हाइट एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर, एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर से कम नहीं चलेगी, हाइट कम नहीं चलेगी, मैं आपको क्लियर बता रहा हूँ, ठीक है। हाइट एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर जनरल ओबीसी के लिए होना ही चाहिए, ठीक है। एस टी एस सी के लिए जो छूट है उसके हिसाब से होना चाहिए, है ना। इसके बाद बात करते हैं सभी कैटेगरी। देखिए छूट वाली बात मैं अभी नहीं कर रहा हूँ, है ना, जितनी हाइट मैं सिर्फ एक मेल कैंडिडेट की बात कर रहा हूँ और जनरल ओबीसी से को एक प्रेफरेंस लेकर चल रहा हूँ। जितनी हाइट मांगा उतनी हाइट होना जरूरी है, इस बात को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। इसके अलावा सीना की बात करते हैं। सीना में उन्नीस बीसा चलता है, उन्यासी सेंटीमीटर का सीना मांगता है, पाँच का सेंटीमीटर का फुलाव चौरासी मांगता है। तो आपको चौरासी, उन्यासी, उन्यासी, साढ़े अठहत्तर भी रहेगा तो थोड़ा बहुत मैनेज हो जाता है वहाँ पर, ठीक है। मैं अपने तरफ से बता रहा हूँ ये चीज़ें, मैनेज करना नहीं करना वो उनके ऊपर है, ठीक है, लेकिन मैं अपने तरफ से बता रहा हूँ। लेकिन सीना में कोई चीज़ कोई मैनेज नहीं होता, क्योंकि हाइट जो हाइट में कोई मैनेज नहीं होता, क्योंकि हाइट दो बार नपती है, एक आपकी फिजिकल के समय में नपेगी और एक आपका जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है तब नपती है, ठीक है। तो ये हो गया, है ना। इसके बाद बात करते हैं हम, जैसे जब जब इसके बाद आपका फिर क्या होगा, फिजिकल हो जाएगा, तो उसके बाद फिर आपका जैसे फाइनल सिलेक्शन होगा, तो उसमें याद रखना अभी एक पोस्ट के लिए तीन स्टूडेंट फिजिकल दे रहे हैं तो दो बाहर होंगे, एक सिलेक्शन फाइनल होगा, ठीक है। इस चीज़ को आप याद रखना। और इसके बाद फिर दोस्तों आपका ज्वाइनिंग लेटर आ जाएगा, है ना, आपकी नियुक्ति हो जाएगी। नियुक्ति के बाद फिर आपको क्या करना है, medical करवाना रहता है। medical में ऐसा कोई medical नहीं होता जैसे आर्मी, पुलिस, है ना, जेल प्रहरी, इन एग्जामों के होते हैं, ऐसा कोई medical नहीं होता है, ठीक है। नॉर्मल medical होता है इसमें। इसमें आपको क्या करते हैं, वन विभाग की तरफ से एक लेटर मिलेगा जिसमें बोला जाएगा कि जाइए आप medical फिटनेस सर्टिफिकेट लेकर जाइए। तो आप जो डिस्ट्रिक्ट में हॉस्पिटल रहता है, जिला चिकित्सालय रहता है, वहाँ के डॉक्टर साहब के पास जाएंगे और वहाँ पर जाके दोस्तों फिर आपको क्या करना रहता है, मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट बना रहता है। चार प्रकार के टेस्ट मेरे हुए थे, एक हुआ था आई टेस्ट, दूसरा एक्सरे, तीसरा ईसीजी और चौथा यूरिन टेस्ट। चार प्रकार के टेस्ट होते हैं, ठीक है। आप डॉक्टर पास जाओगे, रिपोर्ट सबमिट करोगे, वो आपको मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट बना के दे देंगे, ठीक है। और ये चश्मा वश्मा का नंबर, ये सब system, black flat foot, knock knee, ठीक है, टेटू वेटू, ये सब सिस्टम फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में medical में नहीं होता है। एक्चुअल वो medical होते ही नहीं है, वो होता है फिटनेस सर्टिफिकेट, ठीक है।
तो ये हो गया, वो भी ज्वाइनिंग के बाद होता है, ठीक है। तो ये सारी जानकारी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मैंने बता चुका हूँ कि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन दसवीं बारहवीं की मार्कशीट होना, ठीक है, आपका मूल निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, ठीक है, जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों जो आपने फार्म भरे होते उस समय का जो आपका ऑनलाइन फार्म का जो आवेदन मिलता है वो प्रवेश पत्र, ये सारी चीज़ें को आपको एक फाइल में रख सजा के रखना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ इंटरव्यू इंटरव्यू तो है नहीं कुछ, ठीक है। तो जो बेसिक डॉक्यूमेंट है आधार कार्ड वगैरह ये सब देखे जाएंगे, इसके अलावा कोई डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं होगा, ठीक है। इतनी चीज़ होती है और बस हो गया। तो दोस्तों जानकारी कैसी लगी, ठीक है। इसके अलावा भी कोई क्वेश्चन आपके दिमाग में हो तो पूछ लेना, ठीक है। देखिए समय जैसे जैसे बदल रहा है दोस्तों, प्रोसेस में भी बदलाव आते हैं, ठीक है। अब देखिए पहले क्या होता था कि पहले एक ही ज़िले से फॉर्म भरा जाता था फॉरेस्ट गार्ड में, लेकिन अब प्रेफरेंस जो लिया है तो उसके आधार पर क्या थोड़ा चेंजेस देखने को मिलता है वो भी हम समय के साथ देखते जाएंगे, और ऐसी कोई जानकारी आएगी तो मैं आपको अपडेट करा दूंगा। Thank you, जय हिंद, जय भारत।